Ujjain के sandipani ashram में भगवान को ठंड से बचने के लिए कई उपाय किए जा रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण को बलराम के साथ ही सांदीपनि को गर्म कपड़े पहनाए गए। इसके अलावा उनके आगे अंगीठी भी जलाई गई। मध्य प्रदेश सहित पूरे भारत में ठंड का प्रकोप शुरू हो गया है। कई जगह पर कोहरा भी छा रहा है। गिरते तापमान के कारण लोगों ने गर्म कपड़े पहनना चालू कर दिए हैं। ऐसे में भगवान को भी ठंड से बचने के लिए गर्म कपड़े और आग जलाई जा रही है, जिससे कि भगवान को गर्माहट मिले। sandipani ashram में दूर दूर से प्रतिदिन हजारों श्रद्धालु आते हैं।
हाँ, यहाँ भगवान कृष्ण जो है बाल रूप में यहाँ पढ़ने के लिए आए थे और यहाँ भगवान कृष्ण जो है चौसठ दिन रुके थे। कृष्ण ने चौसठ दिन में चौसठ विद्याएं सोलह कलाएं भगवान कृष्ण ने प्राप्त की थी और यहाँ बाल रूप में भगवान कृष्ण की सेवा करते हैं। और ये अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो भगवान कृष्ण को यहाँ सूटर बना रखा है, टोपा लगा रखा है और सुबह भगवान कृष्ण को गर्म दूध का भोग, जलेबी गर्म भोग लगता है। दोपहर में सब जो बर्तन सब भोजन बनता है, दाल चावल जो भी, तो उनका गर्म चूल्हे से भोग लगता है। और यहाँ सर्दी विशेष पड़ रही है sandipani ashram में, तो यहाँ सभी लोग आप देख रहे हो कितनी भीड़ है। यहाँ गुरु महाराज को यहाँ साल उड़ा रखा है। यहाँ गुरु माता है, गुरु माता को भी यहाँ बाल रूप में भगवान को साल उड़ा रखा है। और यहाँ भगवान अपने कृष्ण मित्र के साथ में बैठे हैं और बड़े भाई बलराम, यहाँ भगवान बलदाऊ भैया तीनों मित्र पढ़ते लिखते भगवान हैं। और यहाँ भगवान चौसठ दिन में चौसठ विद्याएं सोलह कलाएं प्राप्त की थी, वो स्थान है। और आप देख रहे हो यहाँ सर्दी बहुत गिर रही है और यहाँ सांदीपनि वंश परिवार के लोग हैं, उनके द्वारा यहाँ ये सेवा की जाती है। जय श्री कृष्ण।